नमस्कार दोस्तों स्वागते आप सभी का सरकारी टुडेनियोज के ओफीशल यूडूब चलंग में दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी कुश कबरी है क्योंकि पोस्ट ओफिस में आ चुकी है बंपर भरती जी हाँ दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पोस्ट ओफिस यानि की भारती डाव विभाग की नई भरती के बारे में से मिल सके और जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें दोस्तों में ज्यादा से यादा शेयर करें रोजना सीपरकान नई भरतियों की जानकारी के लिए चैलेंड को आज ही सब्सक्राइब करें उन्हों बेल आइकन जरो दबाएगा तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पोस्ट ओफीस भरती 2022 के बारे में जो की बंपर भरती है पांच जार से अधिक पदोपर यहाँ पर भरतिया निकल करा रही है जिहां दोस्तों अगर आपका ख्शा दस्वी पास है तो आप सभी अभ्यारती आविदन कर सकते हैं सेलरी आपको लगभग 42,000 रुपे प्रती मा मिलेगी और उम्र सीमा जो है कम से कम 18 वर्ष है और अधिकतम जो है 56 वर्ष है तो दोस्तों अगर आपकी उम्र है 18-56 वर्ष तो आप सभी अभ्यारती आविदन कर सकते हैं संपुर भारत से यह भरतिया निकल करा रही है यानि कि भारत के किसी भी राज्य या जिल news.com पर दोस्तो आज ही हमारी वापसाइट पर जाएं और अपलाए करें आप चाहें तो गूगल में भी सर्च कर सकते हैं तो जैसा कि दोस्तो आप दिसेते हम आचुके हैं सीधा हमारी और आज की इस वीडियो में हम आपके लिए दो नई भरतियों की जानकाई लेकर आएं पोस्ट ओफिस की अलावा एको नई भरती आ चुकी है उसकी भी आपको जानकाई देंगे तो चली दोस्तो आगे बढ़ते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं नंबर वन भरती की जो निकाली जारी है ESIC की तरफ से जीहां दोस्तो UDC, MTS, Stenographer के पदों पर ये Bumper भरती की सुचना जारी हो चुकी है कुल पदों की बात करते हैं तो 3800 से अधिक पद यहां पर जारी के गए हैं जो कि संपुन भारत से सभी महिला और प्रुश अभ्यारती के लिए भरतियां है अपलाए के वल आपको ओनलाइन करना होगा जोब लोकेशन संपुन भारत की रहेगी उमर सीमा जो है कम से कम 18 है अधिकतम 27 साल है आई सीमा में छूट है सरकार के ने मनुसार और आविदन शुल्क जो है जनल ओबीसी के लिए 500 है SCST, PWD और फीमिल के लिए 200 है पेमेंट आपको ओनलाइन करना होगा चेन परकरिया में आपकी लिखित परिक्षा होगी उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा योग्यता दस्वी बार भी ग्रेजूट पास सभी अभ्याटती आविदन कर सकते हैं 15 फरवई तक इसके आविदन चलेंगे ये रहे आविदन करने की लिंग वही दोस्तों भारती डाव गिभाग यानि की पोस्ट ओफिस की तरफ से भी एको नई भरती की सुचना जारी हो चुकी है पदों की बात करते हैं तो मेल मोटर सर्विस के पद पे यहाँ पर नोडिफिकेशन जारी किया गया है स्टाफ, कार, ड्राइवर के पद यहाँ पर आ चुके हैं अपलाई केवल आपको ओफलाइन करना होगा बाई पोस्ट ही चेंट परकरिया में आपकी कोई भी परिक्षा, कोई भी इंटर्व नहीं होगा केवल आपका ड्राइविंग टेस्ट होगा सेलरी आपको 19,000 से लिकरके लगबग 63,000 रुपे पर तीमा सेलरी मिलेगी उम्र सीमा जो है अधिकतम 56 साल है, आई सीमा में छूट है, सरकार के इने मनुसा और आविदन शुल्क बिल्कुल फ्री है सभी अभ्यारतियों के लिए योगेदा केवल 10 वी पास अभ्यारती आविदन केवल आपको 30 दिनों के भीतर करना होगा यानि कि 28 वरवरी तक आप आविदन कर सकते हैं, ये रहा आविदन करने का लिए नोडिस्फिकेशन के साथ अधिक जानकरी के लिए सुचना को ध्यान से पड़ेगा वीडियो अच्छे लगा तो लाइक कीजेगा, चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजेगा